सुशांत सिंह राजपूत और अंकिता लोखंडे का 6 साल पुराना रिश्ता टूट गया है। रिपोर्ट्स की माने तो सुशांत ने वो जगह छोड़ दी है जहां वो अंकिता के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। अब उन्हें नए घर की तलाश है। वैसे इस साल के पहले 3 महीने सुशांत और अंकिता के लिए ही नहीं बल्कि कई दूसरे Bollywood सेलेब्स के टूटे रिश्तों की खबरें भी लाए हैं। इस साल कौन कौन से कपल्स हो गए हैं सेपरेट, आइए जानते हैं। रणबीर कपूर और कटरीना कैफ। रणबीर और कटरीना के ब्रेकअप ने सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोरी, जिसकी खबर जनवरी में आई। उन्होंने करीब 7 सालों तक एक दूसरे को डेट किया, करीब 6 महीने तक लिव इन रिलेशनशिप में रहे और अब वो एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं कर रहे हैं। अरबाज खान और मलाइका अरोड़ा खान। सलमान खान के भाई अरबाज खान और भाभी मलाइका अरोड़ा के अलगाव की खबरें जनवरी के आखिर में आई थीं। दोनों ने करीब 17 साल पुराने रिश्ते को तोड़ने का फैसला किया। हालांकि मार्च एंड तक वो इसे लेकर चुप्पी साधे रहे और अब जाकर उन्होंने अपने सेपरेशन की बात कबूल की है। रघुराम और सुगंधा गर्ग। MTV Roadies और स्प्लिट्सविला जैसे शोज को होस्ट कर चुके रघुराम और उनकी पत्नी सुगंधा गर्ग के अलग होने की खबर जनवरी की शुरुआत में ही आई थी। दोनों की शादी को करीब एक दशक पूरा हो चुका था। फरहान अख्तर और अधूना अख्तर। 22 जनवरी को फरहान और अधूना ने ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर अपने अलगाव की खबर पब्लिक की। साल 2000 में उनकी शादी हुई थी। फरहान और अधूना के अलगाव की वजह अदिति राव हैदरी को बताया जा रहा था, लेकिन खुद अदिति इससे इनकार करती हैं। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा। विराट और अनुष्का के ब्रेकअप की खबरें भी मीडिया में फरवरी से छाई हुई हैं। मीडिया में तो यहाँ तक कहा जा रहा है कि अनुष्का से अलग होने के बाद ही विराट कोहली अच्छा क्रिकेट खेलने लगे हैं। प्रियदर्शन और लीजा। डायरेक्टर प्रियदर्शन ने इसी साल जनवरी में अपनी पत्नी लीजा को तलाक दिया। दोनों के बीच तलाक की खबरें करीब एक साल पहले से चल रही थी, लेकिन जनवरी में प्रियदर्शन ने ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर कहा कि उनका लीजा से कानूनी तौर पर तलाक हो गया है, लेकिन वो हमेशा दोस्तों की तरह रहेंगे। इतना ही नहीं, ओम पुरी तक ने अपना 26 साल पुराना रिश्ता तोड़ा। फरवरी में ओम पुरी ने पत्नी नंदिता से 26 साल पुराना रिश्ता तोड़ लिया। इससे पहले भी कई बार उनके बीच तकरार की बातें सामने आई थी। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.